रेडी, डिक्टेशन स्टार्ट होगी पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। जब इस संबंध में न्यायालय में एक जनहित याचिका की गई तो अदालत ने केंद्र को नोटिस जारी किया कि उसने जाट समुदाय को आरक्षण के लाभों से दूर रखने के लिए राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की सलाह की अनदेखी क्यों की। बहरहाल, केंद्र में कायम मौजूदा राजग सरकार ने अदालत में पेश अपने हलफनामे में जाट समुदाय को केंद्र की ओबीसी सूची में शामिल करने के सनप्रग सरकार के फैसले का समर्थन किया। सरकार ने अदालत को बतलाया कि मंत्रिमंडल ने फैसला करने से पहले भारतीय सामाजिक विज्ञान एवं अनुसंधान परिषद द्वारा गठित एक विशेषज्ञ समिति के निष्कर्षों का संज्ञान लिया था। यानी सत्ता में आने के बाद नई राजग सरकार ने भी जाट आरक्षण का समर्थन किया। यूपीए के फैसले को सही बताते हुए मोदी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि यह जनहित याचिका में था। पैराग्राफ चेंज। गौरतलब है कि चार मार्च दो हज़ार चौदह को केंद्र की तत्कालीन सप्रसंग सरकार ने लोकसभा चुनाव की घोषणा से ठीक एक दिन पहले अधिसूचना जारी कर नौ राज्यों में जाट समुदाय को ओबीसी आरक्षण पाने वाली केंद्रीय सूची में शामिल कर लिया था। जिन राज्यों के जाटों को केंद्र सरकार की ओबीसी सूची में शामिल किया गया, उनमें बिहार, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, दिल्ली, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड शामिल थे।
सरकार ने जब यह फैसला किया तभी से ही विरोध के सुर उठने लगे थे। खास तौर पर यह विरोध पिछड़े वर्ग में शामिल अति पिछड़ी जातियों का था। विरोध की वजह इन जातियों का यह डर था कि जाटों को पिछड़े वर्ग में शामिल करने से जाट समुदाय स्कूल, कॉलेज और सरकारी नौकरियों में अन्य समुदायों के स्थानों पर कब्जा कर लेगा। जाट समुदाय को सामाजिक रूप से अगड़ी जाति का होने की वजह से अन्य पिछड़े वर्ग के लिए आरक्षण के कोटे का अधिकांश हिस्सा मिल जाएगा। इस तरह अन्य पिछड़े वर्ग के जो वाकई ज़रूरतमंद लोग हैं, वे आरक्षण के लाभ से वंचित हो जाएँगे। एक लिहाज से देखें तो सरकार का यह फैसला पूरी तरह से गैरकानूनी और मनमाना था, क्योंकि उसने यह फैसला जाट समुदाय को अन्य पिछड़ा वर्ग की सूची में शामिल नहीं करने की राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की बाध्यकारी सलाह को नज़रअंदाज कर दिया था। केंद्र की अधिसूचना आयोग की सिफारिश के साथ साथ अदालत के निर्देश की भी अवहेलना थी। सर्वोच्च न्यायालय के इस बारे में साफ साफ दिशा निर्देश हैं कि किसी भी नए समुदाय को ओबीसी में शामिल करने से पहले आयोग की सहमति जरूरी होगी। पैराग्राफ चेंज। यह बात सच है कि हमारे संविधान ने सरकार को सामाजिक व शैक्षणिक रूप से पिछड़ों के लिए विशेष उपबंध बनाने का हक दिया है, लेकिन इसकी पहली शर्त यह है कि लाभ पाने वाला समुदाय सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़ा हो। यही नहीं, सरकार के पास उसके पिछड़ेपन के आंकड़े भी होने चाहिए। आरक्षण देने से पहले सरकार को उस समुदाय का सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े होने का सर्वे जरूर करवाना चाहिए।
यह बात भी देखना ज़रूरी है कि सरकारी नौकरियों में उनका कितना प्रतिनिधित्व है। सिर्फ जाति और धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं दिया जा सकता। सर्वोच्च न्यायालय जाति के आधार पर पिछड़े वर्ग की पहचान करने की कवायद को शुरू से ही हतोत्साहित कर रहा है। फिर हमारे संविधान के अनुच्छेद सोलह चार और पंद्रह चार में साफ तौर पर कहा गया है कि सरकार समाज के सर्वाधिक निचले स्तर पर जीवन यापन करने वाले समूहों की पहचान करे। यह एक सतत प्रक्रिया है। इसके लिए नए पैमाने अख्तियार करने होंगे। बहरहाल अदालत ने अपने इस फैसले में भी किन्नरों को ओबीसी में शामिल करने के अपने पुराने आदेश का हवाला देते हुए कहा कि जाति ही आरक्षण का आधार नहीं हो सकती, हमें समकालीन मानदंडों की ओर बढ़ना होगा। यद्यपि सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट रूप से आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग का नाम नहीं लिया, लेकिन अदालत का इशारा साफ तौर पर आर्थिक रूप से पिछड़ों की तरफ था।